नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सामान्य विज्ञान के वह महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो परीक्षा की दृष्टि से दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे दोस्तों आप Railway की तैयारी कर रहे हो, ntpc की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हो या दिल्ली पुलिस, राजस्थान पुलिस या अन्य किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हो जिसमें सामान्य विज्ञान सिलेबस में होता है, तो उन सब के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। इसके अलावा दोस्तों हम सामान्य विज्ञान के और भी बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, वो आपने यदि नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल पर जाकर आप जरूर देखें। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। इससे पहले आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक हमारा Whatsapp ग्रुप या Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप हमारे Whatsapp ग्रुप से या Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहाँ पर आपको सभी वीडियो की पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा भी और भी बहुत महत्वपूर्ण जानकारी हम वहाँ पर शेयर करते रहते हैं, तो वह भी आप तक पहुँच पाएगी। दोस्तों क्वेश्चन पहला जो क्वेश्चन है वह है, भारत के न्यूक्लियर विस्फोट साधनों का परीक्षण कहाँ किया गया था? तो भारत के जो न्यूक्लियर विस्फोट साधन हैं उनका जो परीक्षण है वह दोस्तों पोखरण में किया गया था। तो राजस्थान में पड़ता है पोखरण, तो पोखरण में भारत में न्यूक्लियर विस्फोट साधनों का परीक्षण या परमाणु परीक्षण किया गया था। तो ये दोस्तों हो गया पहला क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, तो सभी दोस्तों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। अब दूसरा जो क्वेश्चन है वह क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, पहली बार परमाणु बम कहाँ पर फेंका गया? तो पहली बार जो परमाणु बम फेंका गया वह हिरोशिमा में फेंका गया। तो हिरोशिमा कहाँ पर है? जापान में है। तो हिरोशिमा में पहला परमाणु बम फेंका गया था। अगली जानकारी देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, सल्फर को रबड़ के साथ गर्म करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो सल्फर को दोस्तों रबड़ के साथ गर्म करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने की जो प्रक्रिया होती है वह वल्कनीकरण कहलाती है। तो ये वल्कनीकरण इसका राइट आंसर हो गया। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? तो प्राकृतिक जो रबड़ है वह दोस्तों आइसोप्रीन का बहुलक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आइसोप्रीन। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, रबड़ को वल्कित करने वाला तत्व है। तो रबड़ को वल्कित करने वाला जो तत्व है उसका नाम है सल्फर। तो रबड़ को वल्कित कौन करता है? तो सल्फर है दोस्तों रबड़ को वल्कित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, पेट्रोलियम एक मिश्रण है। पेट्रोलियम किसका मिश्रण है? तो पेट्रोलियम दोस्तों हाइड्रोकार्बन का एक मिश्रण है। तो हाइड्रोकार्बन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी दूधिया हो जाता है? तो ये दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति के कारण जो चूने का पानी है वह दूधिया रंग का हो जाता है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है, ऑयल ऑफ वर्चुअल का रासायनिक नाम क्या है? तो ऑयल ऑफ वर्चुअल का जो रासायनिक नाम है वह है दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल। तो सल्फ्यूरिक अम्ल ऑयल ऑफ वर्चुअल का रासायनिक नाम हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, शरीर में थर्मोस्टेट यानी ताप स्थिरांक को कम करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो शरीर में दोस्तों थर्मोस्टेट को कम करने वाली जो ग्रंथि है वह हाइपोथैलेमस है। तो हाइपोथैलेमस इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्रोटीन कौन सा है? तो प्रोटीन कौन सा है? तो ये है दोस्तों ऊन, ऊन है वह प्रोटीन है। नेक्स्ट देखते हैं, सुक्रोज में होता है। तो सुक्रोज में दोस्तों किस चीज़ का मिश्रण होता है? तो सुक्रोज में दोस्तों ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज का मिश्रण होता है। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज जो है सुक्रोज होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग श्वसन तंत्र का भाग नहीं है? तो कौन सा अंग है वह श्वसन तंत्र का भाग नहीं है? तो यकृत इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि श्वास नली और फेफड़े से हम श्वसन क्रिया में ये अंग भाग लेते हैं, यकृत भाग नहीं लेता है। तो यकृत है या श्वसन तंत्र का भाग नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, रात के समय में पेड़ के नीचे सोना उचित नहीं है, क्यों उचित नहीं है? क्योंकि पेड़ दोस्तों रात के समय में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। रात के समय में पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ऐसा कौन सा पेड़ है दोस्तों रात को भी ऑक्सीजन छोड़ता है? नीचे आप कमेंट करके हमें इसका आंसर आप दीजिए। नेक्स्ट है, पौधे किस विधि से भोजन का निर्माण करते हैं? तो पौधे दोस्तों किस विधि से करते हैं? तो पौधे प्रकाश संश्लेषण से भोजन का निर्माण ही करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पदार्थ की चौथी अवस्था है। पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है? तो प्लाज्मा है दोस्तों, ये पदार्थ की चौथी अवस्था है। अगला प्रश्न देखते हैं, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने पर क्या बनता है? तो दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में यदि आपने मिला दिया तो वह मिश्रण बन जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो गया मिश्रण। नेक्स्ट है दोस्तों, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, जबकि वायु क्या है? जबकि वायु एक मिश्रण है। ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, दो या दो से अधिक तत्व के मात्रा के विचार के से एक निश्चित अनुपात के संयोग से बना पदार्थ कहलाता है। तो ये दोस्तों यौगिक कहलाता है। यानी दो या दो से अधिक तत्व के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में यदि हम मिलाएंगे तो वह यौगिक कहलाएगा, यदि अनिश्चित अनुपात में मिला देंगे तो वह दोस्तों मिश्रण कहला देगा। नेक्स्ट देखते हैं, जल एक यौगिक है, क्यों? कारण क्या है? तो जल दोस्तों एक यौगिक है क्योंकि दोस्तों इसमें रासायनिक बंधों से हुए जुड़े दो भिन्न भिन्न तत्व पाए जाते हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, दो भिन्न भिन्न तत्व पाए जाते हैं, इसलिए यह एक यौगिक हो गया। नेक्स्ट है, ऐसे तत्व है जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो ऐसे तत्व दोस्तों जिनमें धातु और अधातु के दोनों के गुण पाए जाते हैं तो ऐसे तत्व है उपधातु कहलाते हैं। तो ये उपधातु बी इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? तो कौन सा उपधातु है? तो इसमें दोस्तों जो आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ, ये तीनों उपरोक्त सभी ही उपधातु है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो एक ही प्रकार का परमाणु है यह दोस्तों निम्न में से प्राकृतिक तत्व में मिलता है। तो प्राकृतिक तत्व इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शुद्ध सोना कितना कैरेट होता है? तो शुद्ध सोना जो होता है तो ये दोस्तों 24 कैरेट शुद्ध सोना होता है। आप सोनार के पास सोना खरीद जाएंगे तो शुद्ध सोना जो उसे मांगेंगे तो वह 24 कैरेट बोलेगा, 24 कैरेट शुद्ध सोना होता है, ये सोने का माप होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, 18 कैरेट के मिश्रित सोने में शुद्ध सोने का कितना प्रतिशत होता है? तो 18 कैरेट यदि आप सोना लेंगे तो उसमें शुद्ध सोने का जो होगा वह 75% होगा और 25% उसमें दूसरी धातु मिली हुई होगी। अगला देखते हैं, मोनोजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट बालू में दोस्तों थोरियम नामक खनिज पाया जाता है। तो मोनाजाइट बालू में थोरियम पाया जाता है। अगला देखते हैं दोस्तों, वह हेलोजन जिसका प्रयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है, क्या होगा इसका राइट आंसर है? तो इसका आयोडीन हो जाएगा। तो आयोडीन का प्रयोग दोस्तों पीड़ाहारी की तरह किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, नाइट्रोजन की खोज करता है। तो नाइट्रोजन की खोज करता कौन है दोस्तों? तो नाइट्रोजन के जो खोज करता है तो उनके नाम है रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने नाइट्रोजन की खोज की थी, तो रदरफोर्ड इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। नेक्स्ट है, भारी जल का अणुभार कितना होता है? तो भारी जल, भारी जल का सूत्र होता है डी टू ओ। तो भारी जल का जो अणुभार होता है दोस्तों वह होता है 20। तो भारी जल का अणुभार कितना हो गया? 20 हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो सिगरेट का जो अपन लाइटर यूज करते हैं उस लाइटर में दोस्तों कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो उसमें ब्यूटेन नामक गैस प्रयुक्त होती है। तो ब्यूटेन इसका राइट आंसर हो गया। अगला देखते हैं, माइक्रोस्कोप का उपयोग किया जाता है। तो माइक्रोस्कोप का जो उपयोग किया जाता है दोस्तों वह सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। तो माइक्रोस्कोप का प्रयोग सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है। तो कृत्रिम वर्षा हेतु जो पदार्थ प्रयुक्त होता है उसका नाम है सिल्वर आयोडाइड। तो कृत्रिम वर्षा हेतु दोस्तों हम क्या प्रयोग करते हैं? सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग किया जाता है। अगला देखते हैं, हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? तो हैजा के रोगाणुओं की खोज करने वाले रॉबर्ट कोच थे। तो इनकी खोजकर्ता किसे माना जाएगा? रॉबर्ट कोच को माना जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, सोल्डर या टांका किस धातु का मिश्रण है? तो सोल्डर या टांका है यह दोस्तों टिन और लेड का मिश्रण है, तो टिन और लेड इसका राइट आंसर हो गया। अगला देखते हैं, अगला है दोस्तों हाइड्रोजन को जलाने पर क्या बनता है? तो हाइड्रोजन को जलाने पर क्या बनता है? पानी बनता है। तो हाइड्रोजन को जलाने पर दोस्तों पानी बनता है। अगला देखते हैं, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट है दोस्तों यह न्यूटन के तीसरे नियम पर, तीसरे सिद्धांत पर कार्य करता है। तो रॉकेट किस सिद्धांत पर करता है? न्यूटन के तीसरे नियम पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, न्यूटन का प्रथम नियम का अन्य नाम क्या है? तो न्यूटन का जो प्रथम नियम था उस प्रथम नियम को दोस्तों जड़त्व का नियम भी कहते थे। जड़त्व का नियम ही न्यूटन का प्रथम नियम था। नेक्स्ट देखते हैं, एक हॉर्स पावर में कितने वाट के बराबर होता है? तो एक हॉर्स पावर होता है यह सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। तो सात सौ छियालीस वाट इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एकोस्टिक विज्ञान क्या है? तो एकोस्टिक विज्ञान है दोस्तों यह ध्वनि से संबंधित है। एकोस्टिक विज्ञान क्या है? ध्वनि से संबंधित है। नेक्स्ट है, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग हैं? तो प्रकाश तरंग है दोस्तों यह अनुप्रस्थ प्रकार की तरंग है। अगला प्रश्न देखते हैं, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फलों का अध्ययन को दोस्तों हम क्या कहते हैं? फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहते हैं, या फलों का अध्ययन पोमोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। दोस्तों ये हमने आपको सामान्य विज्ञान का दूसरा वीडियो हमने आपको बनाकर डाल दिया है। इसका पार्ट आपने यदि पहले के पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो उसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर आप सामान्य विज्ञान की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारा WhatsApp group, Telegram group join नहीं किया है तो नीचे लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर करते रहें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुँचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।